स्वागत है आपका अभी क्लासेस डाउट्स में और आपका सवाल है, साम्यवादी शासन से आप क्या समझते हैं? साम्यवादी शासन का मतलब होता है एक ऐसी शासन व्यवस्था जो साम्यवादी यानी समाजवादी विधियों से चलती है। तो इस सवाल का जवाब हम लोग इस तरह से लिखेंगे कि साम्यवादी पार्टी द्वारा चलाए जाने वाला किसी देश का शासन जिसमें अन्य किसी पार्टी को सत्ता के लिए प्रयास करने की इजाजत नहीं होती है, ऐसी शासन व्यवस्था साम्यवादी शासन कहलाता है। यानी साम्यवादी शासन व्यवस्था में केवल समाजवादी पार्टी के ही लोग रहते हैं और किसी किसी अन्य तरह का पार्टी उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता है और ना ही वो चुनाव में भाग ले सकते हैं। और इस प्रकार की शासन व्यवस्था को क्या कहते हैं? साम्यवादी शासन व्यवस्था कहते हैं। चीन जो अपना पड़ोसी देश है, वहां पर भी आपको साम्यवादी शासन व्यवस्था देखने को मिलता है। इस शासन व्यवस्था में राज्य जो होता है वो सारी बड़ी संपत्तियों और उद्योगों पर नियंत्रण रखता है। यहाँ पर देखिए, राज्य का मतलब हो गया देश, यानी देश का जो केंद्र सरकार है ना, केंद्र सरकार, वह केंद्र सरकार के पास सारी बड़ी बड़ी शक्तियां हो गया, सारी बड़ी बड़ी संपत्तियां हो गया, जितने भी फैक्ट्री वगैरह बड़े बड़े हो गए, उन सब पर नियंत्रण नियंत्रण यानी कि कंट्रोल किसका होता है? देश की सरकार का होता है। और इस तरह की शासन व्यवस्था को हम क्या कहते हैं? साम्यवादी शासन व्यवस्था कहते हैं। ये पूर्ण रूप से लोकतांत्रिक नहीं होता है। तो अगर आपसे पूछेगा कि क्या साम्यवादी शासन व्यवस्था को लोकतांत्रिक कह सकते हैं, तो आप जवाब में लिखिएगा नहीं, हम साम्यवादी शासन व्यवस्था को लोकतांत्रिक नहीं मान सकते हैं। ये था आपके सवाल का जवाब। और ऐसे ही सवालों के जवाब के लिए सब्सक्राइब कीजिए अभी क्लासेस डाउट्स को और इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा।